गते हैं पियम मोदी जिस काम को ठानते हैं वो उसे पूरा करके ही दम लेते हैं यही उनकी कारेशैली है और यही उनकी पहचान भी दरसल पेडेश समझाते में पियम मोदी ने परियावरन सन्रक्षन को लेकर दुनिया को जब संबोधित किया तो नहोंने कहा था कि परियावरण सनरक्षन को लेकर दुनिया भर के देशों को जिम्मेदारी लेनी होगी आगे पियम मोदी ने कहा था कि भारत इस जिम्मेदारी के तहट 2030 तक 33 से 35 फिसदी कारवन का उत्सरजन कम करेगा मोदी सरकार की उजाला योजना भी इसी से प्रेरित है उजाला योजना के तहट मोदी सरकार ने सस्ते दाम पर 30 करोर से अधिक बल्व बांटे इससे हर घरों में खपत होने बाली बिजली और बिजली के बिल में कमी आई इससे परियावरन को नुकसान पहुचाने वाले कारवन के उत्सरजन में भी कमी आई परियावरन के बिगरते हालात से तापमान का संतुलन बिगर गया है लोग बढ़ते तापमान से राहत पाने के लिए घरों में एसी कूलर लगा रहे हैं जो अत्याधिक मातरा में बिजली कंजूग करता है और बिजली का कंजप्शन बढ़ने से अत्याधिक मातरा में कारवन का उत्सरजन होता है इसी पर विराम लगाने के लिए मोदी सरकार ने एसी बनाने वाली प्राइविट कंपनियों से डील करब सस्ती एसी बेच रही है जिससे लोगों को ही राहत मिले और परियावरन को कम से कम नुकसान पहुँचे इस योजना के तहट मोदी सरकार फाइव स्टार नेबल की एसी बाजार में मिलने बाली कीमत से 30 फिसदी किफाइटी दाम पर बेच रही है यही नहीं इस एसी की खास्यत यह है कि ये सालाना 300 यूनिट बाजार में मिल रही एसी से कम बिजली कंजून करेगी जाहिर है इससे आम लोगों को आर्थिक रूप से राहत तो मिलेगी ही साथ ही इससे पियम मोदी के परियावरंड संरक्षन के मिशन को भी बल मिलेगा